कल जब विपक्षी पार्टियों ने यशवंत सिन्हा को राष्ट्रपति का उम्मीदवार घोषित किया तो सबकी नज़र इस बात पर टिकी थी कि एनडीए किसे अपना राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाएगी। फिर खबर ये आई कि द्रौपदी मुर्मू, जो झारखंड की महिला राज्यपाल रह चुकी हैं, उनको बाकायदा राष्ट्रपति के तौर पर नामित किया गया है। उसके बाद बिहार की सियासत में इस बात की चर्चा होने लगी कि जेडीयू किसे अपना समर्थन देगी, क्योंकि जेडीयू का इतिहास काफ़ी जो है वो अलग तरीके का रहा है। जिस गठबंधन में वो रहते हैं उससे उलट जाकर राष्ट्रपति को वो समर्थन देते हैं। तो लगातार इस बात को लेकर चर्चा थी, क्या इस बार भी जो जेडीयू पार्टी है वो यशवंत सिन्हा को अपना समर्थन देगी। लेकिन द्रौपदी मुर्मू जो आदिवासी समाज से आती हैं, जनजाति हैं, इसलिए जेडीयू को मजबूरन कह सकते हैं ये बताने के लिए कि वो दलितों की, अकलियतों की और जो आदिवासी जनजाति है उसको लेकर काफ़ी संवेदनशील हैं। इसलिए जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh ने बाकायदा द्रौपदी मुर्मू का समर्थन कर दिया है। यानी अब इस विवाद पर विराम लग गया है कि आखिर जेडीयू किसे अपना समर्थन देगी, क्योंकि ठीक इसके पहले आप याद करिए lalan singh क्या कुछ बयान दे रहे थे, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के बीच क्या कुछ हो रहा था, उपेंद्र कुशवाहा ने क्या कह दिया था बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष के बारे में कि हर घर में एक पागल होता है, यानी संजय जायसवाल को पागल करार तक दे दिया था। उसके बाद चर्चा चली कि क्या ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जेडीयू जो है वो राष्ट्रपति चुनाव में बीजेपी के साथ जो है वो नहीं रहना चाहती है, कोई अलग स्टैंड लेना चाहती है। लेकिन lalan singh ने साफ तौर पे कह दिया है, इस बात की घोषणा कर दी है कि वो द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करने जा रहे हैं। यानी जेडीयू जो है वो जो है द्रौपदी मुर्मू यानी बीजेपी की तरफ से जो राष्ट्रपति के उम्मीदवार हैं उनको अपना समर्थन देंगे। lalan singh ने ट्विटर पे कुछ लिखा है, वो पढ़कर आपको बता देते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में गरीब परिवार में जन्मी एक आदिवासी महिला श्रीमती द्रौपदी मुर्मू उम्मीदवार हैं। बिहार के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी सिद्धांततः महिला सशक्तिकरण एवं समाज के शोषित वर्गों के प्रति समर्पित रहे हैं। तो साफ तौर पे lalan singh ने इशारा कर दिया, इशारा नहीं माफ करिएगा, घोषणा कर दिया इस बात की कि जेडीयू जो है वो द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करने जा रहे हैं। लिखा है, जनता दल श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी की उम्मीदवारी का स्वागत एवं समर्थन करती है। राष्ट्रपति चुनाव में उम्मीदवार बनाए जाने पर मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। तो साफ तौर पर जेडीयू ने अगर ये फैसला लिया है तो इसके पीछे दो वजह है। एक वजह यह है कि वो बताते हैं कि हम गरीबों की, अकलियतों की, दलितों की और जनजातियों की आवाज़ उठाते हैं, और दूसरी बात जो महिला वाला कार्ड है ये नीतीश कुमार खेलते आए हैं और महिलाओं के लिए बिहार में कुछ किया भी है, बहुत कुछ किया है, जिसको लेकर ये कहा जाता है कि जब भी जब चुनाव होता है और महिलाओं की लंबी लाइन लगी होती है तब ये मान लिया जाता है कि जेडीयू के जो उम्मीदवार हैं उनकी स्थिति बेहतर होने वाली है। तो दो वजह रहा, एक महिला है, दूसरा वो आदिवासी हैं, ये एक बड़ी बात रही। हालांकि बता दें कि द्रौपदी मुर्मू जिनको राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया गया है वो झारखंड की पहली राज्य महिला राज्यपाल थी और पहली ऐसी राज्यपाल थी झारखंड में जिन्होंने अपना पूरा कार्यकाल पूरा किया। तो बीजेपी ने एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला है और खास करके इस वक्त महाराष्ट्र में क्या कुछ हो रहा है आपको पता होगा। झारखंड में भी हेमंत सोरेन सरकार जो है वो कहीं ना कहीं डगमग अवस्था में है और ऐसी स्थिति में हेमंत सोरेन को धर्म संकट में डाल दिया है, द्रौपदी मुर्मू को जो है वो राष्ट्रपति का उम्मीदवार बना दिया है। और अगर हेमंत सोरेन द्रौपदी मुर्मू का समर्थन नहीं करते तो ये मैसेज जाएगा कि वो आदिवासियों के समर्थन में नहीं है। तो सबकी नज़र इस बात पर टिकी होगी कि हेमंत सोरेन जो है क्या कुछ करेंगे। हेमंत सोरेन के धर्म संकट तो जरूर खड़ा हो गया, हमारी नज़र बनी रहेगी। 18 जुलाई को चुनाव होना है राष्ट्रपति का, 21 जुलाई को नतीजे आएंगे। कुल मिलाकर कहें तो ये पूरा जो राष्ट्रपति का चुनाव है वो काफ़ी दिलचस्प हो गया है। आप देखते रहें NBC24। बहुत बहुत धन्यवाद।